रूपरेखा के आधार पर कहानी लेखन। कहानी लिखने के लिए रूपरेखा। दो मित्र, सागर में तूफान, नौका का टूटना, दोनों का एक ही तख्ते का सहारा लेना, तख्ता केवल एक का ही भार संभालने में समर्थ, मेरी माँ को संभालो, यह कहकर अविवाहित मित्र द्वारा तख्ते को छोड़ देना, दूसरे का बचना। कहानी का शीर्षक, सच्ची मित्रता अथवा मित्र हो तो ऐसा। लक्ष्मण और महादेव गहरे मित्र थे। वे दोनों मछुए थे और समुद्र के पास एक गांव में रहते थे। लक्ष्मण की शादी हो चुकी थी और वह एक बच्चे का पिता था। महादेव अभी अविवाहित था। एक दिन दोनों मित्र एक ही नाव में बैठकर समुद्र में मछली पकड़ने के लिए निकले। वे सागर में दूर तक पहुंच गए। उसी समय अचानक आकाश का रंग बदला। तूफानी हवा चल पड़ी और सागर में ऊंची ऊंची लहरें उछलने लगी। दोनों मित्र जिस नाव में बैठे थे वह पुरानी थी। तूफानी लहरों की थपेड़ों से वह टूट गई। उसका एक तख्ता अलग हो गया। दोनों मित्र उसी तख्ते को पकड़कर किनारे पहुंचने की कोशिश करने लगे, पर वह तख्ता मुश्किल से एक ही आदमी का भार संभाल सकता था। दोनों को लगा कि इस तरह तो हम दोनों ही डूब जाएंगे। उस हालत में महादेव ने कहा, लक्ष्मण, तुम इस तख्ते की सहायता से किनारे चले जाओ, मैं इसे छोड़ रहा हूँ। तुम पर पत्नी और बच्चे की जिम्मेदारी है। मेरी तो बस एक बूढ़ी माँ ही है। तुम मेरी माँ का भी देखभाल करते रहना। लक्ष्मण चिल्लाया, नहीं। किंतु तब तक तो महादेव तख्ता छोड़ चुका था। देखते ही देखते वह तूफानी लहरों में समा गया। लक्ष्मण किसी भी तरह किनारे पहुंचा। महादेव की मौत पर सारे गांव में शोक मनाया गया। सबके होठों पर एक ही बात थी, मित्र हो तो महादेव जैसा हो। सीख, सच्ची मित्रता निस्वार्थ और त्यागपूर्ण होती है।